Hello friends ये red line है वो ये में 20 days की line है ये blue line है वो ये में 50 days की line है Nifty is making all time highs Nifty जिस तेजी से उपर गया है उस तरह की तेजी मैं पहली बार देख रहा हूँ correction तो आया ही नहीं market सिर्फ one side चली है ऐसी situation में अगर reversal होता है तो investors को नुकसान भी बड़ा ही होता है circuit वाला stock upper circuit लगागर उपर जाता है lower circuit लगागर नीचे आता है कितनी सारी upper circuits लगी है stock prices इस level पर टिक नहीं पाई यहां से lower circuit की शुरुआत हुई ये तो सबको पता होता है कि एक दिन ये upper circuit खतम हो जाएगी और lower circuit की शुरुआत होगी लेकिन upper circuit में एक दिन में इतना profit मिलता है जितना bank FD में एक साल में interest नहीं मिलता इसलिए लोग buying करते रहते हैं माच 2020 से जो भी new investors आये है उन्होंने देड़ साल सिर्फ तेजी देखी पैसा भी बनाया मंदी का experience उनको नहीं था अब पैसे तूपने की शुरुआत हुई है यहाँ से यहाँ तक जिसने भी लिया वो आज loss में है अगर किसी और stock के लिए आपको ऐसा ही वीडियो देखना है तो आप YouTube search में लिखें CA प्रशांशा और share का नाम जैसे आपको Reliance का वीडियो सर्च करना है तो CA प्रशांशा Reliance और सर्च करें आपको ऐसी वीडियो मिल जाएगी कल प्राइस की नीचे जाने की संभावना ज्यादा है दो तिन दिनों का टार्गेट तैंक यू